और Tripura पूर्व निर्वाचन क्षेत्र में 26 अप्रैल को मतदान होने वाला है। मतदान के लिए सारी तैयारियां भी पूरी कर ली गई हैं। हमारी संवाददाता दीपिका महतो ने चुनाव आयोग Tripura के CEO Punit Aggarwal से विशेष बातचीत की, जिसमें उन्होंने Tripura में चुनाव आयोग के सामने आने वाली चुनौतियों के बारे में बताया।
Tripura में फर्स्ट फेज की पोलिंग 19 अप्रैल को हो चुकी है, जो Tripura West में थी, और अब पूरी तैयारी है Tripura East की पोलिंग की, जो कि 26 तारीख को है। और फिलहाल हमारे साथ electioncommission CEO Tripura Shri Punit Aggarwal ji हैं। Tripura West के इलेक्शंस की बात करते हैं और जिस तरीके का टर्नआउट रहा, क्या चैलेंजेस थे आप लोगों के लिए यहाँ पे पोलिंग कराना और यहाँ की स्थिति को देखते हुए क्या-क्या मुश्किलें आपने फेस की सर?
Tripura में एक्चुअली जो लास्ट इलेक्शन हुए थे लोकसभा में नाइनटीन, अ, 2019 में, उस समय हमारे यहाँ 168 पोलिंग स्टेशन में रिपोल हुआ था। उस समय वायलेंस को लेके Tripura, अ, काफ़ी न्यूज़ में आया था। तो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज यही था कि कैसे हम violence free peaceful election conduct कराएं। उसके लिए हम लोगों ने, अ, पहले इंश्योर किया कि जो पोलिंग स्टेशंस हैं उसमें जो वेबकास्टिंग की फैसिलिटी रहे, मतलब सभी कैम, अ, पोलिंग स्टेशंस में लाइव वेबकास्टिंग के थ्रू हम देखें कि वहाँ, अ, इलेक्शन पीसफुल वे में हो रहा है। और सिक्योरिटी फोर्सेज, अ, उसको हमें कैसे हम बेस्ट ऑप्टिमल वे में यूज़ करें, उसके लिए हमें टोटल 100 कंपनीज मिली, अ, 85 में सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेज थी। तो उनको हमने इंश्योर किया कि हर पोलिंग स्टेशन लोकेशन पे, अ, सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेज की, अ, प्रेजेंस रहे, ताकि जो वोटर्स हैं उनको एक, अ, कॉन्फिडेंस रहे कि, अ, फोर्सेज हैं जो न्यूट्रल इम्पार्शियल वे में उनको सिक्योरिटी प्रदान कर रही हैं। तो इससे लोगों के बीच हमने ये भरोसा कायम करने का प्रयास किया कि वो बिना किसी भय के अपनी स्वेच्छा से वोट देने के लिए मतदान केंद्र तक आए।
और उसका रिजल्ट कहीं ना कहीं दिखा जब हमने देखा Tripura West में अच्छी खासी वोटिंग हुई है, 80% से ज्यादा हुई है। Tripura East के लिए अब कैसी तैयारी है?
ईस्ट में भी और, अ, चैलेंजेस हैं हमारे। हमारे जो ईस्ट में अगर हम देखेंगे, वेस्ट एक्चुअली दो डिस्ट्रिक्ट्स को, चार डिस्ट्रिक्ट में आता है, मेनली स्टेट जो कैपिटल है जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा है वो, एंड उसके साथ एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट, उसमें मेन कवरेज आता है। हमारा जो ईस्ट वाली सीट है, जो सेकंड Tripura की सीट है जो पोलिंग में जाएगी, उसमें छह स्टेट, अ, के डिस्ट्रिक्ट्स आ जाते हैं आउट ऑफ टोटल 8, और वो डाउन नॉर्थ से लेकर अप डाउन साउथ तक पूरा एरिया कवर करता है। तो उसमें चैलेंजेस हैं कि हमारी टोटल पोलिंग स्टेशन काफ़ी स्प्रेड आउट हैं और उसके लिए हमें वहाँ तक पोलिंग पार्टीज को, को लेके जाना और उनमें फोर्सेस डिप्लॉय करना, वो एक चैलेंज है। और इस एरिया में मेनली ट्राइबल, अ, पॉपुलेशन ज़्यादा है। Tripura में ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, अ, है, तो उनके एरिया इस कॉन्स्टिट्यूंसी में ज़्यादा आते हैं। तो उसको भी हम लोग इंश्योर कर रहे हैं कैसे ट्राइबल नॉन ट्राइबल मिक्स में भी हम पीसफुल इलेक्शन इंश्योर करा पाएँ।
तो ये सुना आपने श्री पुनीत अग्रवाल जो कि है chief executive officer electioncommission Tripura के। Tripura East में अब इलेक्शन होने जा रही है जो कि 26 तारीख को है और उसको लेकर इलेक्शन कमीशन की पूरी तैयारी है। वोटर्स में अवेयरनेस भी क्रिएट की जा रही है और एक्साइटमेंट भी साथ साथ क्रिएट की जा रही है। कैमरा पर्सन कुमार दत्ता के साथ दीपिका, DDNews Tripura.
और आइए अब बिहार की बात करते हैं। बिहार के सीमांचल क्षेत्र की कटिहार लोकसभा सीट।